महिला दिवस महिलाओं के लिए समर्पीट सिर्फ एक दिन पर एक महिला अपने जीवन का हर दिन समर्पीट करती है हमारे लिए सिर्फ एक दिन समर्पीट के हो जब कि हमारे भीतर हर दिन को अपना दिन बनाने की ताकत है स्रीत वकासन मान करें क्योंकि उससे जादा सुन्दर कुछ भी नहीं है महिला दिवस के आउसर पर ऐसे ही खास महिला से हम बातचीत करेंगे जो के उतकर्ष बहुत देशिय संस्ता की संस्ता पकत दिक्षा भी है नारिज शक्ति ओमन एंपावर संस्ता की प्रदेश दिक्षा भी है हमारे स्टुडियो आई है महिला दिवस के विशेश असर पर बहुत बहुत स्वादत है मैं आपका बहुत ही आपका नाम है अब महिलाओ के लिए बहुत यह अच्छा कार्य रहता है तो आज की दिन आपको भी महला दिन की बीसीन की पूरी टीम से टीम की ओर से शुवेच्छा और भाट धन्या तीम को मेरी योड से भी बहुत-बहुत सुबकामना है और पुरुष के पुरुष से ही सिर्फ जी हां पुरुष के पुरुष से ही सिर्फ बनेगी नहीं धरा ये स्वर्ग बनेगी नहीं धरा ये स्वर्ग चाहिए नारी का नारित्व तभी होगा ये पूरा स्वर्ग तभी महाराश्य से मैं अपनी संस्था के माध्यम से यहां अपने विचार शेयर करना चाहती हूं तो स्वागत है अब इलकुल मैं मेरा सबसे पहला सवाल आप से यह है कि आपकी उतकर्श बहुत दिशे संस्था की स्तापना तक का सफर जो था वो इस तरह से रहा इस सफर में मेरी बेटी डॉक्टर प्रियंग का पर्यार ने मुझे कदम कदम पर साथ दिया जब पहले मैं हिंदी महिला समीथी से बर्सों जुड़ी रही वहां मैं जॉइंट सेकेटरी थी पेवे वहां जंसंपर कदिकारी थी लेकिन जब पर्यार साब रटायर हुए और हमने बेसा में ब करनी और उसके माध्यम से भी बहुत सारे प्रोग्रम्स अरेंज करती हूं बिल्कुल बिल्कुल आप जो यह कारी कर रही हो इसमें आपकी घर वालों का सपोर्ट आपको कैसे रहता है क्योंकि बहुत से जिम्मेदारिया हम जो महिलाओ को निभानी परती है और उसके बाद ह जो है हमारा बहार काम कर सकते है तो क्या बताऊगे इस बारे में क्योंकि आप खुद ही महिलाओ के लिए भी कारी करती हूं जी हाँ फर्स्ट फ्रेंज किसी भी महिला का पहले घर को होना चाहिए मैं घर का सारा टाइम-टू-टाइम काम करने के बाद समाज कारी करती हूं महिलाओं और बेटियों के लिए मैं ज्यादा काम करती हूं वैसे तो मेरे इसमें बहुत सारे प्रोग्राम में करती हूं जैसा कि अभी आपको जानकारी मेरे कालक्रम की होगी कि मैं किस माध्यम से कैसे कैसे समार सेवा कर रही हूं तो मैंने 2004 में अपनी संस्था रजिस्ट में नाम भी आएंगे तो यहां की महिलाओं सिगनेचर करने के लिए भी घबराती थी उनको लगता था कि मैडम क्या मालूं क्या लिख के हमारी सिगनेचर ले रही है बड़े मुस्कुल से मैंने उनम जागरती लाई और आप बढ़ी सब बढ़ चार के हिस्सा लेती है कि वो एकाई सौ पांचाजार एक लेके जग़ जग़ बहुड़न काने जाती है हर छिगा कहती है कि हमारी गुरूमा डॉकटर कविता परियार मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मुझे दूसरे लोग यह बताते हैं कि तुम्हारे एंगे महिलाय आती है और और कहती है कि हम पर्यार मडम सी सीखे है बिल्कुल ये तो बहुत ही अच्छी बात है मतलब किसी भी कार्य की हमें ये प्रशन सा जब होती है तब वो कहते हैं कि कार्य जो है हमारा सफन हुआ है बिल्कुल उतकर्ष बहुत दिश्य संस्ता द्वारा कई महिलाओं के लिए जो है जैसे कि हमारी संस्ता का पहले बोटो था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ लेकिन मैंने इसमें एट गया कि बेटी को स्वालम भी बनाओ बेटी में क्योंकि मेरे आख के सामने कई ऐसे उधारान थे जो लड़किया हैं डाक्री की हैं वकील हैं इंजीनियर है साधी के अधरा रह जाता है लेकिन मेरा यह कहना है कि जरजर चीज के लिए उनको पार्लर जाना उनको एक कुछ घुट भी खरीदना हो प्रेंड के लिए तो पत्ती के सामने और पिता के सामने उनको हाथ पहलाना पड़ता है तो मैं चाहती हूं कि वह सेल्फ डिपेंड रहें और कि सादीं स्वावलं वा बनने के भाधि उनकी सादी व्यों के बारे में इस पारे में बताई लिए अभी हमने हिंगना में एक अध्योगनी केंदर खोला है जहां हमारे क्याग वनाने का प्रशिक्षन होता है और इंग्लिस स्पिकिंग कोर्स इखाया जाता है सिलाई सिखाई जाती है काफी कुछ वहां जो निरक्षर महिला है उनको साक्षर करने के प्रोड़ सिक्षा है उसको भी हम महा प्रोस्थाहन देते हैं ऐसे कई काम हम करते हैं हम मंच देते हैं महिला को जिनको गाना आता है वो गाना गाती है जिनको डान्स आता है और कुछ प्रतिभा हमें चूपी रहती है उनको मंच महिला दिवस के दिन उनको हम सब्मान करते ह तो उनको देखकर बाकी भी और तो में एक उर्जा उत्पन होती है वो सुस्ति कि जब यह कर सकती है तो में क्यों नहीं कर सकती तो सबकी अपनी प्रतिभा को उभारने का हम एक मंच देते हैं बिल्कुल पीपल नीम अभियान भी आपने चलाया था इस बारे में पीपल नीम बेएल में बहुत बढ़ा राश्तरी सम्मेलन हुआ था आप अपर्यावरन, युद्धा का सममान मुझे, इंटरनेशनल सममन मुझे परात हुआ हो, यह भारत पहरsarda में सम्मान मिलें जैसे राणी पद्मवाथि अवार्ट के लिए इंटरनेशनल आवार्ट 걸ुट सबहा अब जेतपूर में मिला है मैं इसी वीक में मिल रहा है बिलकुल बिलकुल जिस तरह से आपका कारिया है उसी को सम्मान किया जा रहा है हम कह सकते हैं जो पुरसकार आपको मिल रहे हैं मेरा एक सवाल था कि जो आप काम मतलब यह समास सेवा करते हो इस दोरान घर के और किस तरह से ध्यान देते हो घर से जो है कैसे सपोर्ट मिलता है आपके बेटी है आपके हस्बेंड है इनके और से या और भी जो रिलेटियूज होते है तो कभी ऐसी दिक्कते आई है कभी काम क है हाथ भी मेरा सीधा नहीं है लेकिन मैं अपना काम खुद करने में आत्म निर्भर होकर खुद करती हो लेकिन मुझको घर से कभी किसी ने विरोध नहीं किया है क्योंकि मेरा काम अच्छा था इसलिए मुझे घर से भी प्रोसाहन मेला है और कहीं मेरे को रुकावटने आपको और क्या कारे करने हैं महिलाओं के लिए तो मेरा बहुत ये मन में आता है कि अभी जैसा केरी बैग बंद हुए थे तो मैं पेपर बैग बनाने के लिए लार्जी स्केल पर काम करना चाह रही थी फिर उसके बाद में मैं उन लोगों को अगरवत्ति वग्रा करना चाह लेकिन लागडाउन होने के कारण मेरा प्रोजेक्ट सब रखा रही है हाँ एक बात मैं आपसे और शेयर करना चाहती हूं जो शायद मैंने आपको बता ही नहीं है कि इस दो साल के करोना कालवे में को 43 संस्ताव ज़ारा सम्मानित किया है करोना युदा समान से जब पहले कर करोना चालू हुआ था उस टाइम में पूने में बेटी के हाथ ही मेरे ग्रेंडशन का बल्डे था और मैं वहीं ही रह गई क्योंकि सारे फ्लाइट्स भी बन थे ट्रेन भी बन थी बसे बन थी तो वहां से मैं फोन पर अपनी संस्ता के माधियम से और अपने परचितों के म कराने माधियम से कंवित देड़ में दोनों 55-55 डबे खाना बट वैया है राशन केज बटवाये हैं हमक के केड़े हैं हमड़ी towards Shore हमेरी संसान Εंस्कर ब 누ल्य वह वहां बस वर नहीं तmax अब श्सकाने चंब बहूत कि और मुद्धे नहीं पूना में यह में रदना कांग मू अपने status पर अब्डेट करती थी, उसके मादम से मुझे इतने लोगों ने जाना पहचाना और मुझे इतने सारे सम्मान मिले, ये मेरे लाइफ में एक अचीवमेंट है, कि मैंने करोनकाल में 43 सर्टिपिकेट पाए है, महिलाओ के स्वास्त के लिए भी आपके द्वारा जो है अपने स्वास्त के ध्यान नहीं देती हैं, और जब महिला स्वास्त रहेगी तब परिवार स्वास्त रहेगा, और जब स्वास्त रहेगा, जब स्वास्त रहेगा, जब स्वास्त रहेगा, जब देश स्वास्त रहेगा, तो महिलाओं को अपने खान पान पे, अपने प्रो सारी क्ला ने कि ज्यादा काम पहिलते हैंगट निजय को सबसे जबेए जरुहने ज़रू है तो मैं चाहते हो कि आपnantे आप पहेंचाने महिलिआ हैं आप एक लेखिय का हो आप समाज सेवी का हो और चुनियों सोरे कारी तो ये सब कैसे शुर्च खीम के हो कता है बिल्कुल हो जाता है, देखो कभी-कभी तो ऐसा मौका आता है, कि एक ही दिन में में को 3-4-4 प्रोग्राम अटेंड करना होते हैं, लेकिन उसके लिए कोई बड़ी बाती है, मैंने अपने लाइफ में ये कभी शिकायत नहीं किया अपने आप से, कि मेरे को टाइम नहीं है, जिसको टाइम मेंजमेंट आ गया है, उसको टाइम ही टाइम है, आपने गणते पहले उड़ जाए, तो अपन बहुत सारे काम जल्ली समय के पहले निपटा के भी भी अपन बागी प्रोग्राम को टाइम दे सकते हैं, तो मैंने समस्ती कि जैसा लोग बहनेवाजी करते है, अब तो मत-हतोब दोनी अब समय को एगोत अभन हảiां है, इसमिन भाइए को प्रस्तों को करते हैं कि कमिल करते है longtemps करते हैं rappers क सब्सक्राइब का मत-पमान करो करो नारी का जी हां मत अपमान करो नारी का नारी से जग चलता है उरुस जनम लेकर भी नारी की गोद में पलता है नारी की गोद में पलता है तो उसे अपनी मा का अपनी बहन का और अपनी नारी सक्ति का सम्मान करना चाहिए यह उनके लिए मैं कहना चाहती हूं और लड़कि को आप सम्मान कीजिए घरवालों को अपने फिवर में लेके काम करोगी तो आपको कभी भी रुकावट नहीं आईगी जैसे किया अभी आपहरा हिकी की बात हुए कुम है यह कैनल कि सदी के बारे में कि किस भी जदी नारी के विकास की नहीं नारी के वर्चसव की सदी है और मैं चाहती हूँ कि आज से नहीं हम देखो अतित से देखते हैं हमारे सा सरुजिरी नायडू है इंद्रा गांदी है बचंदर इपाल है केरन चावला है और अभी की लेलो लेटर सिंदुताई सबकाल जी है जिनकी साथ मेरे को कोहलापुर से अभी वहां से अहलेवाई होल कर पूरुषकार सिंदुताई सबकाल के हातों से मिला और काफी समय तीचार घंटे हो मेरे साथ थी उसके जस्ट बाद उनका देहान्त हो गया बहुत दुख हुआ मुझे अब हमारी लिए गौरा हो है हमारे लिए कितना बड़ा सब्मान की और सभीमान की बात है तो मा तू है यह स्वाभीमान है बहन तू सान और अपने आपको अबला मा समझना क्योंकि तुझ में सहने की और सबला बनने की चाह है बिल्कुल बहुत बढ़ीा जोาง उक्रणा कर दें कर रिष्टों में बन थी दुनिया सारी हरे हर पक को रोशन करने वाली वह शक्ति नाalten कि ये बा आगे उसके इच्छा शक्ति के आगे कुछ भी मतलब असम्ब हो नहीं है और आज के महिला विशेष कारेक्रम में आप यहां आए और महिलाओ को बहुत अच्छी जानकारी आपने दी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपने मुझे यहां मंतृत किया और में सब्सक्राइब आपने कारेक्रम में वक्त हो गया यही रुपने का आप देखते रहें यहीं नमस्कार नमस्कार